हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम SSC JE और UPSSSC JE 2021 के लिए civil engineering का प्रैक्टिस सेट नंबर 8 करेंगे। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप हमारे बाकी के पार्ट देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आप लोगों के लिए एक ज़रूरी सूचना, जो भी दोस्त हमारे SSC JE, UPSSSC JE की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हमारे पास हैंड नोट्स अवेलेबल हैं। इसमें आपके SSC JE के 2005 से लेकर 2021 तक के अब तक के जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर हुए हैं वो सारे अवेलेबल हैं, प्लस 20 प्लस प्रैक्टिस सेट हैं और 10,000 वन लाइनर क्वेश्चंस हैं। ये जितने भी क्वेश्चन हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको मिल जाएंगे और इसके साथ साथ 32 मिक्स क्वेश्चन ऑफ कमीशन, यानी इसमें UPPCL, UPSSSC, UPRVUNL, मतलब अलग-अलग डिपार्टमेंट के जो भी एग्ज़ाम होते हैं उन सबके क्वेश्चन और आंसर आपको मिलेंगे। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो इस दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकता है और पीडीएफ रिसीव कर सकता है। पहला क्वेश्चन है बिल्डिंग मटेरियल में आपका सीमेंट से, the density of cement is taken to be. यहाँ पर पहले क्वेश्चन आपका इंग्लिश में दिया गया है और इसके बाद में वही क्वेश्चन हिंदी में भी रिपीट किया गया है। जो दोस्त हमारे हिंदी मीडियम से हैं उनकी सहूलियत के लिए बता दूं कि पूछा है सीमेंट का घनत्व कितना माना जाता है। ऑप्शन दिए गए हैं 1000 किलोग्राम मीटर क्यूब, 1250 kilogram metre cube, 1440 kilogram metre cube या फिर 1800 kilogram metre cube. Density of cement होगी 1440 kilogram metre cube. Option C आपका सही रहेगा। इस पैराग्राफ से हम 4 क्वेश्चन और करेंगे। ये तो आपका पूछा गया है सीमेंट का घनत्व कितना होता है और प्रति घन मीटर यानी प्रति क्यूबिक मीटर में लगभग 30 बोरी आती हैं सीमेंट की। ये क्वेश्चन भी आपका अलग-अलग एग्जाम में रिपीट होता रहता है। अगला पॉइंट आपका दिया गया है एक बोरी सीमेंट का भार कितना होता है। तो एक बोरी सीमेंट का भार होता है 50 किलोग्राम यानी 50 केजी। ये क्वेश्चन भी आपका काफ़ी बार पूछा गया है। एक बोरी सीमेंट का आयतन यानी एक बैग जो सीमेंट का होता है उसका वॉल्यूम कितना होता है, तो ये होता है 0.034 घन मीटर यानी मीटर क्यूब। और इसकी माप कितनी होती है, 40 इंटू पैंतीस इंटू पच्चीस सेंटीमीटर। आपके सीमेंट से नॉर्मली यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
कुछ और आपके इम्पोर्टेंट फैक्टर दिए हैं। 65% चूना पत्थर यानी लाइमस्टोन और 35% मृत्तिका यानी क्ले को मिलाकर 1500 डिग्री सेल्सियस से लेकर 1700 डिग्री सेल्सियस पर पकाकर तथा महीन पीसकर सीमेंट बनाया जाता है। प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। साधारण सीमेंट में 2% तक कैल्शियम क्लोराइड मिलाने पर यह शीघ्र कठोर सीमेंट प्राप्त होता है। अगला पॉइंट आपका दिया गया है, शीघ्र जमने वाला सीमेंट यानी क्विक सेटिंग सीमेंट में एल्यूमिना का प्रतिशत अधिक होता है और क्लिंकर को पीसते समय इसमें कम मात्रा में जिप्सम मिलाया जाता है। आपका लास्ट पॉइंट है, अल्प ऊष्मा सीमेंट यानी लो हीट सीमेंट में ट्राई कैल्शियम सिलिकेट और ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट की मात्रा कम रखी जाती है। अगला क्वेश्चन है आपका पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग से। For controlling the growth of algae the chemical generally used in, इसे हम हिंदी में भी पढ़ेंगे। शैवाल की वृद्धि को कंट्रोल करने के लिए सामान्यतः प्रयुक्त रसायन है। एलम का यूज करते हैं, ब्लीचिंग पाउडर का यूज करते हैं, लाइम का करते हैं या फिर कॉपर सल्फेट का करते हैं। इसके लिए हम यूज करते हैं कॉपर सल्फेट का। ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। इसके साथ कुछ पॉइंट और आपको याद रखने होंगे। शैवाल की वृद्धि कंट्रोल करने के लिए सामान्यतः कॉपर सल्फेट, जिसे नीला थोथा भी कहते हैं, जिंक क्लोराइड, मरकरी क्लोराइड आदि रसायनों का प्रयोग किया जाता है। ये तीनों पॉइंट भी आपके काफ़ी बार एग्जाम में पूछे गए हैं। पानी की अम्लीयता का मुख्य कारण क्या होता है? तो पानी की अम्लीयता का मुख्य कारण उसमें उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है। पेयजल में यानी पीने के पानी में नाइट्रेट की अधिकतम मात्रा कितनी होनी चाहिए? तो पीने के पानी में नाइट्रेट की अधिकतम मात्रा 45 मिलीग्राम लीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तीसरा पॉइंट है, पीने योग्य पानी में इसका जो पूछा है तापमान कितना होना चाहिए, तो ये 4 डिग्री सेल्सियस से लेकर 10 डिग्री सेल्सियस तक होना चाहिए। अगला क्वेश्चन भी आपका बिल्डिंग मटेरियल से है। White cement should have least percentage of, जो आपका सफ़ेद सीमेंट होता है उसमें किसकी मात्रा सबसे कम होती है? एल्युमिनियम ऑक्साइड की, मैग्नीशियम ऑक्साइड की, आयरन ऑक्साइड की या फिर सिलिका की। तो आपके वाइट सीमेंट में सबसे कम मात्रा होती है आयरन ऑक्साइड की। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा।
इस पैराग्राफ को भी हम ध्यान से करेंगे। सफ़ेद सीमेंट दुधिया सफ़ेद रंग का होता है। ये शुद्ध सफ़ेद चौक अथवा ऐसी क्ले से बनाया जाता है जिसमें लोह ऑक्साइड यानी आयरन ऑक्साइड, मैग्नीज इत्यादि लगभग ना के बराबर होते हैं। इसका उत्पादन सामान्य सीमेंट की तरह ही किया जाता है, परंतु पकाने के लिए कोयले के स्थान पर तेल ईंधन का यूज किया जाता है। अगला पॉइंट है, सफ़ेद सीमेंट को स्नोक्रीट अथवा सिल्वीक्रीट के नाम से भी जाना जाता है। आजकल ऐसे भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि सफ़ेद सीमेंट को और किस किस नाम से जाना जाता है, तो ये भी आपको याद रखना होगा। और ये साधारण सीमेंट से तीन से चार गुना महंगा होता है। अच्छा, इसका यूज कहाँ पर करते हैं? संगमरमर की पट्टियों तथा कंचित सफ़ेद टाइलों को लगाने के लिए वाइट सीमेंट का यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following paint is shines and visible even in darkness, यानी ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा पेंट चमकता है और अंधेरे में भी दिखाई देता है। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं synthetic rubber paint, cellulose paint, aluminium paint या फिर इमल्सन पेंट। आपका जो एल्यूमिनियम पेंट है ये रात में चमकता है और अंधेरे में भी दिखाई देता है। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। इसके साथ कुछ पॉइंट और हम कवर करके चलेंगे। एल्यूमिनियम पेंट अंधेरे में चमकता है जिससे वस्तु का भान होता है। ये मौसम तथा पानी से कम प्रभावित होता है। ये जल से तापरोधक और संक्षारण रोधक पेंट है। इसके साथ साथ एल्यूमिनियम पेंट को एल्यूमिनियम के महीन पाउडर को स्प्रिट वर्निश अथवा तेल वर्निश से मिलाकर बनाया जाता है। प्राइमर एक धात्विक ऑक्साइड यानी जंगरोधी पेंट है और डीको पेंट को सेलुलोज पेंट भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, the minimum clear cover in M M to the main steel bars in slab, beam and column respectively are. Option दिए गए हैं, पूछा है स्लेब, बीम और कॉलम के मेन प्रबलन हेतु न्यूनतम कवर, वो भी पूछा है एम एम में कितना होना चाहिए। यहाँ पर आपको सारे पॉइंट जो हैं सावधानी पूर्वक सुनने होंगे। स्लेब के लिए लेंगे हम बीस एम एम, धरन यानी बीम के लिए लेंगे बीस एम एम और कॉलम के लिए चालीस एम एम लिया जाएगा। अगर बात की जाए फुटिंग की तो उसके लिए मिनिमम कवर लिया जाएगा सेवेंटी फाइव एम एम।
ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। अति प्रतिबलित कंक्रीट यानी आपकी जो ओवर रेनफोर्स बीम होती है वो प्राथमिक संपीड़न यानी कंप्रेशन में फेल होती है, और जो आपकी अल्प प्रतिबलित कंक्रीट धरन होती है यानी अंडर रेनफोर्स बीम होती है वो टेंशन में फेल होती है। अगला क्वेश्चन है सर्वे से और बिल्कुल बेसिक लेवल का क्वेश्चन है। The total number of links provided in a Gunter chain, यानी जो आपकी गंटर चेन होती है उसमें टोटल नंबर ऑफ लिंक कितने होते हैं। इस पैराग्राफ से हम कम से कम पंद्रह क्वेश्चन करेंगे। गंटर चेन ये आपकी होती है 66 फुट की, और अगर बात की जाए इसकी मीटर में तो ये होती है 20.21 मीटर। ऐसे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। और ये अगर पूछा जाए किसके नाम पर पड़ी तो ये पड़ी गंटर महाशय के नाम पर, और इसे सर्वेयर चेन भी कहा जाता है। इस चेन में कुल कड़ियों की संख्या होती है हंड्रेड और एक कड़ी की लंबाई होती है zero point six six feet. अब हम बात करेंगे इंजीनियरिंग चेन की। इंजीनियरिंग चेन में चेन की लंबाई सौ फीट होती है और एक चेन में सौ लिंक्स होते हैं। इस प्रकार एक कड़ी की लंबाई होती है एक फीट और इसको सौ फुटी चेन भी कहते हैं। अगला है आपका राजस्व जरीब यानी रेवेन्यू चेन। इसे पटवारी चेन भी कहा जाता है। रेवेन्यू चेन जो होती है आपकी तैंतीस फुट लंबी होती है और इसमें कुल सोलह कड़ियाँ होती हैं। आपका लास्ट पॉइंट है और मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, तीस मीटरी चेन में कड़ियों की संख्या होती है एक सौ पचास। आपकी जो बीस मीटर की चेन होती है उसमें नंबर ऑफ लिंक होते हैं हंड्रेड। दस मीटर की चेन में नंबर ऑफ लिंक होते हैं पचास। ये भी क्वेश्चन आपके रिपीट होते रहते हैं। तो आज हमने एसएससी जेई और UPSSSC JE 2021 के लिए practice set number eight complete कर लिया है। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।